सब गाइज कैसे हैं आप सब तो वेलकम पैक तो थर्ड एपिसोड ओफ माइफ इमेल मार्केटिंग सीरीज और आज की वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं कि आप अपनी फर्स्ट इमेल लिस्ट कैसे क्रियेट कर सकते हैं गेट रस्पॉंस के अंदर और साथी साथ आप कैस आपको मिलता है जो आपके लिए हल्फुल है कि अब के लिए हैं तो अगर प्रॉपर सीखना है तो पूरी वीडियो लाज तक देखना है तो अगर आपने फर्स बर विजिट करा है मेरे चैनल पर मेरी चैनल की फर्स वीडियो आप देख रहे हैं तो यहां मैं शियर करता वीडियो की नोडिफिकेशन चाहिए तो इमेल क्लिये करने से पहले हमें चाहिए गैट रिस्पोंस का अकाउंट चाहिए पहले सबसे पहले से साइन आप कर लेते हैं तो जैसा कि आप देख रहाँगे तीन प्लान्स अवलेबल हैं आपके सामने बेसिक प्लस और प्रोफेशनल जैसे मैं आपको प्रीवेस वीडियो के अंदर बताया था कि आप बेसिक के लिए फर्स्ट अफॉल जाहिए तो इसलिए मैं इस प्लस प्लान कर टाया लेगा आपको कवर करूंगा जिससे बेसिक के सारे टूल्स कवर हो जाएंगे और एडवा अच्वाप कि लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं आप किसी भी थीना के लिए सांब कर सकते हैं बड क्लान प्लान है उसके लिए आपका क्लिए आग प्रॉफज चाहिए तर जांसे आपको यहां पे अपना नाम डालना है आपको आप आपको आपका email address डालना है और अपना password डालना है और create account के बर क्लिक करना है जैसे आप create account के बर क्लिक करेंगे तो आपके पास email के नोडिफिकेशन आएगा confirmation के लिए कि आपने करने के लिए कि अपने साइन अप करा है यह नहीं तो जैसे कि आप स्कृन्ट पर देख रहोंगे और एक्टिवेट करने के लिए मेल आया हुए जिसके बर मुझे के अपर क्लिक करना होगा तभी मेरा यह अकाउंट है जो स्टार्ट होगा ठीक है तो मैं आपको email दिखा देता हूँ ठीक है तो यह देख सकते हैं आप ऐसा यह मेरे पास mail आया है ठीक है गड्रेस के तुरू अब मुझे सर्फ इसको पर एक्टिवेट पर क्लिक करना है और अब मुझे सर्फ नाम और मेरा कंट्री आज चुका है इसमें सर्फ एड्रेस डालना है मुझे अपने सिटी डालनी है और अपना फोन नमर ड़के एक पर कंफर्म करना है और मुझे टेक मीट करना है और मुझे मेरे अकाउंट के पर भेज देंगे तो जैसा कि आप देख यह आपका इंटरफेस है एक चीजे में आपके साथ शेयर करूंगा क्या क्या काम करने वाली क्या किस काम आने वाली है तो सबसे पहले हैं अपको बेसिक से स्टार्ट करता हूं मैनियू से यहां पर आप देख रहोंगे यहां पर है बहुत सारी चीजे इमेल मार्केटिंग आटोरेस्पॉंडर आटोमेशन वेबिनार कनवर्जन फनार लेंडिंग वेजिस फॉर्म और फीस्टूक एड्स एक चीज़ एक एक करके हर चीज़ से आपको करता हूं सबसे पहले आप एमेल माकेटिंग के पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपका न्यूज लेटर यह बेसिकली आपकी न्यूज लेटर आजाए लेटर आप ऐसा बना सकते हैं कि आपके प्रॉपर लिस्ट है उसको अंदर आप जैसा पोस्की मैने मेरे पास एक एमेल लिस्ट है थाउजन लोगों की यूटिप चैनल की अगर मैं कोई न में उस्ट बना ज्राए प्रॉपर यूज कोष्छा आपका यहां बना सकते हैं तो यह होता एमेल के अंदर यहां पर करता हूं ग्रम हो आपको साल करीए वह बहुत बताको आपको मैं अपको बताता हूं究 अपकर यह नहीं करेव nephew हैं और यहको कर आहांम मैं जादा टो ऐस भाइब के अंदर एक सीक्वेंस बना सकते है ईमेल्स का सेट टो एफ यह तैन्वे मिल्स का जसे मिन अपको प्रीवेस वीडियो निसके बताया था कि आप क्या कर सकते है इस को यह पंदा अज्य पर आपके साइन अप करता है यह सब्सक्राइब करता है तो आप एक आपका automation ठीक है अब automation थोड़ा सा एडवांस हो जाता है काम यह आटो रिस्पोंडर का ही करता है थोड़ा सा एडवांस है इसके नदर आप बहुत सारी चीज़े कंट्रोल कर सकते हैं करते हैं कि कि अपनी किसी को मेल भीजा और दो दिन मेरा को एमेल नहीं खुल राएं तो मैं अपनी लिस्ट से हटा सकता हूं और दो दिन तक मेरा इमेल नहीं खुलता है या फिर आप ऐसे भी कंट्रूल कर सकते हैं कि लेट सबस्थ मैंने आपको एक मेल भीजा तो बजाए उस थर्ड इमेल का जो जो थर्ड इमेल है जो सीक्वेंस केंदर है उसके बजाए मैं आपको कोई एक अलग से इमेल भीज सकता तो एक अलग से जो सीक्वेंस बना रखा है वह वाला सीक्वेंस आपके पाथ जाना स्टाट हो जाएगा तो बेसिकली हर एक चीज़ आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने और अपने अकोर्डिंग आप कैसे सेट अप कर सकते हैं ठीक है तो उसके लिए आप सब्सक्राइब कर लिज्ये चैनल को सीरीज को फॉलो करते हैं देन उसके बाद वेबिनार है वेबिनार अपना होज कर सकते हैं मैं आपको ओनेसली वता रहा हूं यह फीचर कभी यूज करा अब आप चाहें तो वेबिनार को लाइव कर सकते हैं वेबिनार पहले सब बनाकर रख सकते त्वेबिनार के हैं टाइक है आगप इसके अंदर क्या हूता है आप अपने एक फंट्र कर सकते को कंवर्जन के लिए लिए ऐसे है जैसा कि amoya इनफॉम है आपका फिर आटो रिस्पॉंडर काम करेगा बिसिकली एक काम करता है कि आपके साइना पेज से लेके कस्टमर आपके चैक आउट पेज तक आएगा यह एक फैनल है अब जिसे यहां पर थोड़ा सा आइडिया लेंगे तो 2167 विजिटर्स आए थे उसमें से कुछ यह 1068 विजिटर्स के अंदर एड़ हुए उसके बाद जो मैंने आटो रिस्पॉंडर सेट करा था मतलब जो अगर एक्जम्पल फीजर में करूंगा तो उसके अंदर 534 क्लिक्स आए उसके बाद उसके अंदर क्लिक्स के अंदर भी कितने विजिटर्स आए मेरे मेल के थू तो अपनाट अथैंनी से बाद कितने अड़ική हुए मेरे पराड़ के लिए अरृट कितने क्मप्लीट हुए कितने रिफांड हुए उसके बाद कितना में रिवेनियु जनरेट करा ये यहर डक्र इसका हर मतलब यूज कर सकता है किने उस चीजों क्लिए आपको अलग से वही होते हैं जहां पर अपना email करते हैं यहां पर प्रीविल्ड आपको बहुत सारे landing pages मिल जाते हैं तो आप इसके दुरू landing pages create कर सकते हैं forms and surveys आप बना सकते हैं अगर आपको नहीं पता है आपको advance में सीखना तो आप यह वीडियो भी चैक कर सकते हैं इनकी इस पर बहुत ज़्यादा अच्छे टुटूरियल्स प्रोवाइट करते हैं तो यह जो बेसिक बेसिक चीज़ा मैं आपको बताने वाला था कि यह चीज़ा आप यूस कर सकते हैं अगर आप पहले से सीखना चाहते ह स्थाइब आपके की कॉंटक्लेट क है अपके बना के प्लाग य और आप टेनों की था चैनल में आपके अफंटेगा कर तो यह कर सकते हैं और अगर रिपोर्ट में जाके आप निकाल सकते हैं तो बहुत सारी चीजें जो हमें आप कर सकते हैं अगर आप जाओने नियूस कर सकते हैं कर सकते हैं यहां से सेल्स पनल कर सकते हैं फॉर्म्स कर सकते हैं तो यह चीज़े कर सकते हैं उसके बाद एक और चीज में आपको बनाना सिखा देता हूं एक चीज अब लिस्ट में अगर आप जाएंगे ठीक है लिस्ट में जाने के बाद आप लिस्ट में आ गए पहले से कां कर सकते हैं लिस्ट फॉर्ट बनाई ती यह दे लेस्ट बन क्यों तो इसके अंदर कोई कॉंटेक्ट नहीं एठिक डॉपrica करूँगा और उसके बार इसको यंद कर दूगा इस लिस्स से आप स्वाय प्लें शूह कर सकता वह आप बताता हूं कैसे करना है तो उसको चूज कर सकता हूं और वो जो कितने भी कॉंटेक्ट होंगे विस लिस्क के अंदर आजेंगे अगर आपके पास पहले से कोई आप software यूज करते थे एमेल मांकेटिंग का और पहले से आपके पास कॉंटेक्ट्स हैं तो आप .csv करके यहां पर चाहिए आप एड कोंटेक्ट पर उसके बाद अपलोड पर करना यहां पर से आप इस फॉर्म कंप्यूटर के अंदर से आप अपनी .csv.txt या .xl जो भी मतलब फाइल है जितने फॉर्मिट है अब लेबाल है उससे आप अपनी अपलोड कर सकते हैं और डारेक्ली उसको इस लिस्ट के अंदर एड कर सकते हैं तो लिस्ट का इतना सा काम है मैंना को तदिया लिस्ट कैसे क्रियेट करते हैं ठीक है अब एक चीज़ और आप को एक इंपॉर्टन चीज़ उतायता हूं अब पहले जाए माई कांटेक्ट के अंदर मैनेज अकाउंट मैनेज अकाउंट के बाद आप जाना इमेल ड्रेस पर देख पा रहे होंगे जैसे जो इमेल ड्रस हैं पर इमेल ड्रोटकॉम है अब यहां पर E-Hotmail.com एडरेट यहाँ डॉट कुछ भी हो सकता है यह किसी तूल के अंदर प्रॉब्लम है ठीक है कि यूज करें मेरे चैंप यूज करें गैट रिस्पोंस को करें जो भी यूज करना है वो करें पर अगर एडरेट इमेल डॉट कॉम या फिर कुछ आपका सब्डॉमेन पहले से है से पहले हैं तो जितने भी आप ईमियल के तो जытने भी मेंगे चांजर तो जितने भी मेच आएंगे सारे के सारे में फॉल्डर के देंगे लिखंगी तो इनभॉक्स के अंदर नहीं जाएंगे एंख स्टीस to आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पर e-mail करना पड़ेगा यहां पर आप अपना नाम डाल सकते हैं अब यहां पर आप क्या कर सकते हैं कोई अकर आपके पास personal domain है let's suppose कि add the rate raulhermerker.com ठीक है यह पर add the rate xyz xyz.com यह जो भी dot com है ठीक है तो आप यहां पर अपना let's suppose मैं मान के चल रहा हूं कि मेरे पार domain भी है पर मैं यूज नहीं करना चाहरा है क्योंकि आपको बताना नहीं चाहरा हूं और इसलिए बता रहा हूं जिससे जित्त भी mail जाएंगे आपके वो directly उस email के तुरू जाएंगे तो जिससे है क्या है आपकी जित्त भी mail वो spam folder के अंदर नहीं जाएंगे direct inbox folder के अंदर जाएंगे ठीक है और अगर आपके पास domain नहीं है तो नीचे मैंने link दी दिया है सब्सक्राइब का सब्सक्राइब वहां मिल रहा है 499 रुपीज में अगर आप चाहो तो domain ले सकते हो क्योंकि अगर honestly आपको email marketing स्टार्ट करनी है तो आप आपके पास domain होना बहुत ज्यादर जरूरी है मेरे पास है पर sorry मैं आपको अपना domain बता नहीं सकता रिवील नहीं कर सकता बट वह मैं दूसरे अकॉंड में यूज करता हूं ठीक है तो आप एक domain कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब अगर आप चाहो तो खरीच सकते हो otherwise आपको लगे कि आपको बजट है या कमपटेबल हैं आप सीरियस हैं email marketing से रिलेटर त यूटूब टूरियल तो आप अपने हिसाब से देश सकते हैं अब उसके बात from email address अब फ्रॉमील एड्रेस में वह email address होगा जिसके थूए email को जाएगा तो यह email address है अब reply to email address वह होगा जिसके अंदर आगर वह reply करना चाहिए आपका जो customer है या फिर आपका जो subscriber है करना चाह सकते हो मैं यहां से चेंज कर सकता हूं ठीक है वो मैंने एड नहीं कर रहा है तो आपको मैं मैनेज अकाउंट में जाके यहां पर जाके एड करना पड़ेगा ठीक है और आप एड कर सकते हैं आप जो from email address है जिसके आप जाने आप यह email यूज ना करें आप अपना खुद के रखता हूं ठीक है मैं एक्जांपल दे रहा हूं आपको जो टाइटल रखना आपने newsletter का वो रख सकते हैं ठीक है यह रख सकते हैं आप उसके पात यहां पर लिस्ट कर सकते हैं जैसे कि मैं पास दो लिस्ट है जैसे मैं आपको बना के दिखाई थी यूटूब टूरियल औ उनके पास यह मिल जाएगा तो मैंने एड कर देता हूं ठीक है अब यहां पर डिजाइन मैसे इसके अंदर जाओगे तो आपके पास टेंपलेट साजएंगी बहुत सारी जिसके अंदर से आप चूस कर सकते हो यह अगर आप चाहो तो प्लेन टेक्स भी सेंड कर सकते हो यह जो आपको सही लगए लेट सब्सक्राइब के लिए चूज कर दे रहा हूं यह वाली एक्जांपल के लिए में चूज कर रहा हूं आप कोई सी भी ले सकते हैं बहुत सारी टेंपलेट से इसके अंदर आप उससे निउसलेटर बना सकते हैं एक्शुली इसका मतलब क्या है आपको जो प्लेन मैसेजज आते हैं जो आपके बास इमेल आते हैं ठीके फोटोड़े इंटरस्टिंग नहीं होते हैं इसलिए जो सब्सक्राइबर होता है वो ज्यादा इंटरस्ट नहीं लेता आप सको रीड करने में यह यूज़ कर सकते हैं अपने इमेल मार्केटिंग म अब देखिए यहां पर क्या है स्पैम चेक यॉर गुड़ तो अब इसके अंदर एक आपको फ्री स्पैम चेकर मिलता है अगर आपके पास इमेल के अंदर कुछ भी ऐसा हो जिसके वज़े से अगर आपका इमेल स्पैम फोल्डर के अंदर जा सकता है तो वह आपको पहले ही कि अब्यारिक बताते का वह अपनी आसाँ के अपने हैसाब से क्वज़ेट कर सकते हैं इंब्यार कर सकते हैं अबकिट्ने हैं इंबोक्सक्राइट अगर्प कुछ उर्याईनysł subagar लृक्षी हो समसे इनधा पको जितना हो सकते ऀए एमेल सेंड करने जो स्पैम फोल्ड के बचार सीधा इंबॉक्स फोल्डर के नदर जाए अब यहां से उनको एडिट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग जैसा भी करना है अब यहां से टेक्स्ट में कुछ भी चेंज कर सकता हूं इस पूरे को अठाके में सिर्फ यूटुब टुटोरियल लग सकता हूं अब यह कुछ भी कर सकता हूं आपने हिसाब से यह आपको डिजाइन मिल चुका फ्री टैंपलेट यूज कर सकते हैं आप अब यहां पर नेक्स्ट पर क्लिक करना और आपका यह बिल्कुल रेडि हो जाएगा अब अपने कॉर्डिंग साइट कर सकते हैं एक और चीज एक् सब्स maybe 534 अपनें सो लोगों को एमेल भीजा है तो किती लोगों ने उसकтобέλ करके चECK करा यह करें वह तो इस अनलेट कि कर सकते हैं थेक्षोब कर सकते हो कि सेंपल की तरूपे 20 sensory सकते हो कि आपका इम dealt कYU मैल कैसा बहुत भीर में तेख देगा आप अबसे हैं की कैसा सापन गड़ सकते हो इसके थे सीमें सुट्राइण कर सकते हो तो से कर सकते हो एक डिटी नेता है अगर आपने पतोड़ा डॉटा बना लेगा की पिस टामपे क Everybody डिमील करेंगा जिससे चांसे बढ़ जाएं कि आपका एमेल पर पर लूब करेंगा है तो यह स्फेन वरने सेटरेंग करतें विडियो तो यही एक बेसिक वेडियो थी जिसके लिए बेसिक्स बताने थे आपको ठीक है तो आप थोड़ा बहुत आईडिया लग गया होगा आपको की इसका कर सकते हैं कैसे कैसे काम करता है तो इमेल लिस्ट मैंने वनाना जिका दी कि को कि 1000 सब्सक्राइबर की लेमिट है फ्री ट्राइल के अंदर 1000 से उपर जाएथा आप सब्सक्राइबर इमेल लिस्ट के अंदर नहीं रखते सकते फ्री ट्राइल के टाइम पर ठेक है तो उसका एक चीज जहान रखना पाकी थोड़ी वह चीज़े में आपको बताती है अब वीडियो के अंदर जो मैं बताने वाला हूं वो बताने वाला हूं कि आप landing pages कैसे create कर सकते हैं जैन उससे next video के अंदर मैं आपको बताऊँगा कि आप automation कैसे कर सकते हैं ठीके दोनों चीज़ें आपको upcoming second दो वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूं तो अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप चैनल सब्सक्राइब कर देजिए नोडिफिकेशन को दबा लेना बागी अगर किसी को मैंसे परस्नल कंसल्टिंग कॉल चाहिए online बिजनेस से रिलेटेड़ अफ्लेट मार्केटिंग ब चाहिए बिजनेगा है तो पो धषैयल चाहिए तेस्टिंग बिजनेगे छूर्डविकेशन काहते तो आपकेर आपकेर ठीजनेगियो चींपकेर आपके